जब कोई पूछता है कि एक यूट्यूबर का, एक टीचर का, एक सब्सक्राइबर या एक स्टूडेंट से रिश्ता क्या है, कहना पड़ता है कि जो रिश्ता छवि का दर्पण से, ऊंचाई का नील गगन से, जो रिश्ता छवि का दर्पण से, ऊंचाई का नील गगन से, और प्यार का झुके नयन से, वो रिश्ता तेरा मेरा है, वो रिश्ता तेरा मेरा है। कुछ ऐसे रिश्ते हैं होते, आज बने जो कल को टूटे, सिर्फ प्यार का रिश्ता सच्चा, बाकी सब रिश्ते हैं झूठे। ये रिश्ता हमारा और आपका बना रहेगा, टूटने वाला नहीं है, क्योंकि एक गुरु और एक शिष्य की परंपरा हमेशा चलती रही है और चलती रहेगी। गुरु भले ही शिष्य को भूल जाए, लेकिन शिष्य कभी गुरु को नहीं भूलता। कदम कदम पर जिन बच्चों ने हमसे पढ़ा है पूरे जीवन कहीं ना कहीं उनको मेरा नाम याद रहेगा, अगली पीढ़ियों तक वे बताएंगे। और यूट्यूब रहा तो दो चार सौ साल तो हम भी अमर रहेंगे यूट्यूब के माध्यम से। हमारा शरीर नष्ट हो जाएगा क्योंकि सारी दुनिया जानती है, लेकिन ये जो आज तुम चित्र देख रहे हो यूट्यूब पे, वीडियोस देख रहे हो, अगर ये यूट्यूब ना गया और वीडियोस नहीं गए तो आपकी अगली तीन पीढ़ियां भी देखेंगी हमें। चलिए तो इसी के साथ प्रारंभ करते हैं। भाई साहब पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी का हैंड रिटन जीवन परिचय है। अगर आपने अभी तक <clears throat> तमाम जो चैप्टर हम पढ़ा चुके हैं नहीं पढ़े हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर देखिए और सब्सक्राइब कर लीजिए। नहीं इस समय तुम्हारा मूड सब्सक्राइब करने का नहीं हो तो दूसरे वीडियो में कर लीजिएगा, मतलब कर लीजिएगा। सबसे पहले आपको एक फ्लो चार्ट बना लेना है। हालांकि लिखना नहीं है, ये फ्लो चार्ट है, क्योंकि बहुत सारे एग्जामिनर भी नहीं जानते कि फ्लो चार्ट है। जानते वही हैं जो यूपी बोर्ड की वेबसाइट के टच में रहते हैं, वो टीचर जानते हैं। इसको आप यहां पे दे सकते हैं एक हेडिंग संक्षिप्त परिचय, ठीक है। क्या हेडिंग दे सकते हैं? संक्षिप्त परिचय की एक हेडिंग यहां पर दे सकते हैं, ठीक है। संक्षिप्त परिचय की हेडिंग दे दीजिएगा। ये संक्षिप्त परिचय आपको लिखना होगा। क्योंकि इतना ये संक्षिप्त परिचय देखकर ही एग्जामिनर आपको दो नंबर यहां दे देगा और तीन वहां, कुल मिला के पांच नंबर वो दे देगा, ठीक। तो संक्षिप्त परिचय में आपको क्या लिखना है? जन्म लिखना है। जन्म कब हुआ? 27 मई सन अठारह सौ चौरानबे।
कब हुआ था? 27 मई सन अठारह सौ चौरानबे में होता है जन्म। किसका? पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी का। और जन्मस्थान क्या रहता है? खैरागढ़ रहता है। खैरागढ़ जबलपुर में है, ठीक है, जबलपुर के खैरागढ़ में इनका जन्म हुआ था। पिता का नाम पुन्नालाल बख्शी था। मृत्यु इनकी 27 दिसंबर 1971 में हो जाती है, यानी कि कुल 77 वर्ष की उम्र में इन्होंने हिंदी साहित्य में बहुत सारा योगदान दिया। भाषा की बात अगर करें हम तो खड़ी बोली इनकी भाषा है। और संपादन की बात करें अगर तो सरस्वती एवं छाया नाम की पत्रिकाओं का संपादन किया है। तो इतनी बात आपको समझ में आई होगी। बहुत संक्षिप्त सा छोटा सा जीवन परिचय हम लिखाएंगे और इसी छोटे से जीवन परिचय को लिख करके आप 5 अंक पाएंगे। जन्म हो गया, जन्म स्थान हो गया, पिता हो गया, मृत्यु हो गया, भाषा हो गया और संपादन हो गया। भाषा शैली भी डाल सकते हैं। और ठीक है, इतना लिखने के बाद आते हैं औकात पे और यहां से स्टार्ट करेंगे आप कॉपी में लिखना। हेडिंग डालेंगे आप जीवन परिचय, ठीक है, क्या डालेंगे? जीवन परिचय। हेडिंग डालने के बाद यहां विवरण चिन्ह जैसा लगा है लगाइएगा। पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी का जन्म 27 मई सन अठारह सौ चौरानबे यानी 27/5/94 को होता है बख्शी जी का जन्म। बख्शी जी का जन्म जबलपुर में हुआ, जबलपुर के खैरागढ़ में हुआ, ठीक है, जबलपुर के खैरागढ़ नाम के स्थान में हुआ था। और इनके पिता का नाम पुन्नालाल बख्शी था। क्या था? पुन्नालाल बख्शी था। और बाबा इनके जो थे उनका नाम था उमराव बख्शी। बोलो बाबा का नाम क्या था? बाबा का नाम था उमराव बख्शी। साहित्य प्रेमी और कवि भी थे। कौन? इनके बाबा साहित्य प्रेमी थे और कवि थे इनके बाबा। फिर इनकी माता को भी साहित्य से क्या था? प्रेम था, साहित्य से लगाव था। भाई जब माता पिता को साहित्य से लगाव होता है तो पुत्र को वैसे ही साहित्य से लगाव होगा। अधिकतर ऐसा देखा गया है। किताबें अलमारी में गंजी हुई हैं तो बेटा कभी ना कभी तो उठा के देखेगा कि यार लाओ ये किताब पढ़ के देखें भाई कैसी है। तो बाबा थे उमराव बख्शी और पिता थे पुन्नालाल बख्शी। माता को भी इनका साहित्य से लगाव था, ठीक है। अठारह सौ चौरानबे में होता है जन्म, सत्ताईस पांच चौरानबे को होता है जन्म, ठीक है। परिवार के साहित्यिक वातावरण के प्रभाव के कारण ये विद्यार्थी काल से ही, विद्यार्थी जीवन से ही कविताएं रचते थे।
बीए पास करते ही क्या हुआ, जैसे इन्होंने बीए पास किया, भाई साहब उस समय का बीए आईएएस के बराबर होता था, समझ लो। बीए पास करते ही इन्होंने सरस्वती नाम की पत्रिका, ये सरस्वती पत्रिका वही है जिसकी स्थापना 1900 में होती है, श्याम सुंदर दास इसके संपादक होते हैं। फिर 1903 आता है, महावीर प्रसाद इसके संपादक होते हैं, और यही 1920 के बाद सरस्वती पत्रिका के संपादक बने थे। यही अपनी रचनाएं प्रकाशित करना प्रारंभ किया और इनकी रचनाएं भी छपने लगी थी। ठीक है, फिर आता है बाद में सरस्वती के अतिरिक्त क्या हुआ था, बाद में सरस्वती के अतिरिक्त अन्य पत्रिकाओं में भी इनकी रचनाएं प्रकाशित होने लगी थीं। इनकी कविताएं स्वच्छंदतावादी काव्यधारा की थीं, जिन पर अंग्रेजी कवि किसका प्रभाव था, वर्ड्सवर्थ का प्रभाव था। ठीक है, वर्ड्सवर्थ का स्पष्ट प्रभाव परिलक्षित होता है, यानी कि बख्शी जी का, बख्शी जी के काव्य पर अंग्रेजी के कवि विलियम वर्ड्सवर्थ का इफेक्ट पड़ा था। वहीं से उनकी भाषा जैसी थी वैसी ही भाषा और बात इनकी भी थी इनकी कविताओं में। बख्शी जी की प्रसिद्ध प्रसिद्धि का मुख्य आधार है आलोचना। एक बड़े आलोचक थे पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी। निबंध लेखन है दो मुख्य आधार, एक तो आलोचक भी थे और निबंधकार भी थे। साहित्य का ये महान साधक 27 दिसंबर सन 1971 ईस्वी को, 1971 है भाई साहब, 27 दिसंबर यानी कि 27 और 12, 27 12 71 को, ठीक है, 27 12 71 को परलोकवासी हो गए थे पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी। रचनाएं बहुत सारी हैं, लेकिन हमें संक्षेप में इनकी रचनाएं पढ़ लेनी हैं। प्रबंध पारिजात, पंचपात्र, पद्मवन, झलमला, नवरात्र, पंचरात्र, पंचपात्र, आ, मेरी अपनी कथा आदि। मेरी अपनी कथा इनकी आत्मकथा है। झलमला बहुत आया, झलमला कहानी संग्रह है। झलमला क्या है? ये कहानी संग्रह है। झलमला क्या है? ये कहानी संग्रह है, ठीक है। और भाषा की बात करें अगर इनकी, तो भाषा शैली भी लिख लीजिएगा, भाषा शैली, ठीक है। भाषा इनकी साहित्यिक खड़ी बोली है। तो हम आपको जो पीडीएफ देंगे वो ये वाली नहीं देंगे, पीडीएफ हम आपको एक डिटेल्ड वाली देंगे, थोड़ा सा इसमें पीडीएफ हम आपको देंगे। कौन सी? पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी कहाँ गए भाई साहब, ये कहाँ गए? ये है। वही बात यहां पर भी हमने टाइप में भी वही बात लिखी है, ठीक है। आप देखेंगे तो यहां पर भी वही है।
जन्म सत्ताईस पाँच चौरानबे, मृत्यु सत्ताईस बारह इकहत्तर, जन्म खैरागढ़ जबलपुर मध्य प्रदेश, पुन्नालाल बख्शी पिता, भाषा खड़ी बोली, छाया और सरस्वती में इनका संपादन हुआ था। फिर आता है परिचय। 27 मई अठारह सौ चौरानबे जबलपुर खैरागढ़ में इनका जन्म हुआ था। पूरा परिवार का साहित्यिक वातावरण था, ठीक है। फिर क्या था, 1920 ईस्वी से लेकर 27 ईस्वी तक बड़ी कुशलता से सरस्वती का 20, देखो 20 में क्या हुआ था, जब महावीर प्रसाद द्विवेदी ने 20 में संपादन छोड़ा था तो 20 से 27 तक संपादन पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी ने किया था, ठीक है। इनकी कृतियों पर थोड़ा सा आप देखिएगा, डिटेल्ड पढ़ना है तो ये पढ़िएगा, ठीक है। दोनों प्रकार की पीडीएफ हम आपको दे देंगे, लंबा पढ़ना है तो ये पढ़िए, बाकी दोनों सही हैं, ठीक है। जो हमने आपको बताया वो भी सही है और ये भी सही है, तो जो आपको अच्छा लगे वो पढ़ लीजिए, हम दोनों प्रकार से आपको दे देंगे, दोनों पीडीएफ आपको मुहैया करा देंगे। कुल मिला के मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि Handwritten Notes जो है वो आप पढ़िए। थोड़ा सा इसमें भाषा शैली हम दिखाने की आपको कोशिश करते हैं, भाषा शैली इससे देख लीजिएगा। भाषा इनकी शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है, समीक्षात्मक, भावात्मक, विवेचनात्मक, व्यंग्यात्मक शैली इन्होंने अपनाया है। तो शैली भाषा यहां से समझिएगा बस, और कुछ नहीं है, ठीक। तो इतना था आ, क्या था जीवन परिचय पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी का। अब हम आप सभी का थोड़ा सा कमेंट ले लेते हैं। बहुत सारे मनोहर दुबे जी हैं, आकाश प्रजापति जी हैं, साक्षी जी हैं, ठीक है, ओनली वर्क जी हैं, चलो अर्पित पांडे जी हैं, हर्षित दिवाकर जी हैं, धन्यवाद। अच्छा, पीडीएफ कहाँ से पाओगे? पीडीएफ तो बता दिया ना, डिस्क्रिप्शन में लिंक होती है, वहीं से आप डाउनलोड कर लीजिए पीडीएफ।